दो अगस्त को जारी RBI की Consumer Confidence Survey रिपोर्ट में अर्थव्यवस्था और रोजगार के मौजूदा हालात पर लोगों की प्रतिक्रिया दर्स की गई इस सर्वे के मुताबिक लोगों का भरोसा पहले के मुकाबले काफी नीचे आया है जून 2017 का Consumer Confidence Survey रिजर्व बैंक आफ इंडिया ने 6 महानगरों में किया जिन में बैंगलूरू, चन्नाई, हैदराबाद, कुलकाता, मुंबई और नई दिल्ली शामिल है इन शहरों से देश की अर्थव्यवस्था, रोजगार, आय, व्याय, आदी की स्थिती पर 5,269 जवाब मिले इस सर्वे के मुताबिक लोगों का Confidence Specimistic Zone में आ चुका है 100 के नीचे पेसिमिस्टिक यानि निराशा जनक होता है जून 2017 में उभोकताओं का भरोसा 96,8 तक गिर चुका है अर्थव्यवस्था की स्थिती भी लोगों की नजरों में बिगडी है माई के मुकाबले जून 2017 में माइनस 1,3 फीजदी से गिर कर माइनस 7,5 फीजदी पर आ गई है लोगों ने अगले एक साल में इसके और गिरने का अनुमान लगाया है सर्वे के मुताबिक लोगों की आमदनी भी घटी है और माई में 4,4 फीजदी की जगा जून में आए 1,4 फीजदी पर आ गई है रोजगार के आकडों में भी भारी गिरावट आई है माई 2017 में माईनस 78 फीजदी के मुकाबले जून 2017 में ये माईनस 81,8 फीजदी पर आ गई है सामानों की कीमतों को लेकर भी 85,2 फीजदी लोगों ने कहा है कि इन में बढ़ोतरी हुई है और केवल 3,4 फीजदी लोगों ने कहा है कि इन में बढ़ोतरी नहीं हुई है इन मुकी शेतरों में जनता का उठता भरोसा इस बात की तरफ इशारा करता है कि अर्थवेवस्था और रोजगार में आई गिरावट ना सिर्फ कागजों पर नजर आती है बलकि बाजार में भी इनका गहरा असर हो रहा है समराज शर्मा गो नियूस